हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं 27 अगस्त यानी आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में Dreamfolks services, Harsha engineers IPO, Tamilnad mercantile bank IPO. तो दोस्तों जो नया आईपीओ का अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिला है वो है TAMILNADU MERCANTILE BANK and अब इसकी डेट्स जो है वो आउट होती हुई देखने को मिल चुकी है। लेकिन इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, क्योंकि मार्केट के अंदर जो कल यूएस मार्केट है वो क्रैश होते हुए देखने को मिल गए। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहूँगा, जिनको नहीं पता है कि मार्केट क्रैश क्यों मैं बोल रहा हूँ, तो आप एक वीडियो जाके देखिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको यही कहूँगा कि ये वाला वीडियो जो मैंने अभी डाला है वो जाके आप देखिए, मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है आईपीओ के मार्केट के लिए नहीं, लेकिन जो भी आप स्टॉक होल्ड करते हैं या फिर स्टॉक लेने के बारे में सोच रहे हैं तो डेफिनेटली दोस्तों ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। लिंक इसके मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। Because US market के अंदर जो कल होता हुआ देखने को मिला है, हमारे मार्केट्स भी मंडे को क्रैश होते हुए देखने को मिलेंगे, तो ज़रूर वो वीडियो पहले देख लीजिएगा, ये आपको मैं कहूँगा। अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले DREAMFOLKS IPO के ऊपर। तो दोस्तों DREAMFOLKS IPO जो था वो कल बंद होता हुआ देखने को मिला। एक बहुत शानदार सब्सक्रिप्शन आपने देखा। अभी आईपीओ जो है वो डेफिनेटली दोस्तों नेक्स्ट वीक इसका अलॉटमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा और उसके नेक्स्ट वीक इसकी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। बट क्या सबसे बड़ा क्वेश्चन निकल के आता है दोस्तों, क्या आईपीओ के ऊपर असर पड़ता हुआ देखने को मिलेगा मार्केट का? तो डेफिनेटली देखिए थोड़ा बहुत असर तो पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि बहुत फंडामेंटल्स चेंज हो जाएंगे आईपीओ के, नहीं, कंपनी के फंडामेंटल जो है वो तो सेम के सेम ही रहेंगे, बट थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ सकता है ग्रे मार्केट के ऊपर। अब देखना होगा कि मार्केट कितने दिन गिरावट में रहता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है। देखिए सब्सक्रिप्शन जो आया है वो बेहद शानदार आया है, तो चांसेस बहुत कम है कि यहाँ पे आपको कुछ खराब होता हुआ देखने को मिल जाए। लेकिन अगर मार्केट बहुत ज़्यादा ही आपको गिरता हुआ देखने को मिल जाए then definitely दोस्तों यहाँ पे सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी ख़राब हो जाएगी। बट ओवरऑल अभी आपको मैं यही कहूँगा कि चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। आईपीओ मेरे हिसाब से तो देखिए यहाँ पर आपको डेफिनेटली प्रॉफिट दे के जाएगा ही। अगर मैं परसेंटेज बताऊँ तो मुझे लगता है कि 95% यही है कि आपको प्रॉफिट डेफिनेटली होता हुआ देखने को मिलेगा। मार्केट जरूर दोस्तों यहाँ पे मंडे को गिर सकता है, बट वहाँ से रिकवरी भी आपको आती हुई देखने को मिल सकती है। ज़्यादा इफेक्ट कितना इफेक्ट आ जाएगा, थोड़ा बहुत इफेक्ट आपको आता हुआ देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। उसके बाद मार्केट फिर आपको तेज़ी करके दिखाएंगे, इतना मुझे लगता है। ये इंपॉर्टेंट है कि देखिए मंडे को मार्केट को क्लोजली ट्रैक करिएगा, जो लोग नहीं भी करते वो भी मार्केट को देखिएगा कि मार्केट में किस प्रकार का मूव आ रहा है, राइट। मार्केट में जिस प्रकार का मूव आ रहा है उसके हिसाब से दोस्तों यहाँ पे पोजीशंस ग्रे मार्केट के अंदर भी आपको अनवाइंड होती हुई देखने को मिलेगी। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है जिसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों यही बात है कि देखिए DREAMFOLKS का एक तारीख को अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा फर्स्ट ऑफ सितंबर को। छः तारीख को इसकी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। अगर आपको पैसा, माफ़ करिएगा, अगर आपको अलॉटमेंट नहीं आता है तो जो आपका पैसा है वो दो तारीख तक आपको आ जाएगा एंड पाँच तारीख को आपके अगर शेयर्स आपको मिल जाते हैं अलॉटमेंट में तो डीमैट में वो क्रेडिट हो जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट डेट्स है। अब बात करें दोस्तों इसके ग्रे मार्केट के बारे में तो दो साइट्स पे ग्रे मार्केट हम चेक करेंगे, दोनों में थोड़ी डिफरेंट डिफरेंट अभी आ रही है।
तो दोस्तों अगर अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो Dreamfolks services main line IPO GMP one one ten, एक सौ दस रुपये दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रे मार्केट जो है वो चलती हुई देखने को मिल रही है और इसके मुताबिक 33% का यहाँ पर कम से कम आपको अपसाइड देखने को मिल सकता है। 33% आप यहाँ पर कमा सकते हैं। अगर मैं देखूँ यहाँ पे जब लास्ट अपडेट हुई थी तो वो आज 27 अगस्त दस बज के तिरपन मिनट पे अपडेट हुई थी, तो डेफिनेटली यहाँ पर अपडेटेड दिखा रहा है करीबन एक सौ दस रुपये। लेकिन एक और साइट है जहाँ पर अगर अभी आप देखेंगे 3 बजे अपडेट होती हुई देखने को मिली ग्रे मार्केट, तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ग्रे मार्केट है वो करीबन अस्सी रुपये दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो हाई फ्लक्चुएशन आप ज़रूर कह सकते हैं कि आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है अभी ग्रे मार्केट्स के अंदर। एक जगह 110 दिखा रहा है, एक जगह अस्सी रुपये दिखा रहा है। हर जगह सब्जेक्ट टू रेट्स तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सब्जेक्ट टू रेट्स आप कह सकते हैं कि एक चांसेस होता है कि कितना प्रॉफिट आपको होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो बत्तीस सौ इधर है, उधर सैंतालीस सौ रुपये अभी चलती हुई देखने को मिल रही थी सब्जेक्ट टू रेट्स। तो कह सकते हैं कि हाँ यहाँ पर अभी तो ग्रे मार्केट में भी काफ़ी एक्शन देखने को मिल रहा है, बट मोस्टली जो पता चलता हुआ देखने को मिलेगा जब मार्केट ओपन होंगे तब पता चलेगा कि हाँ क्या यहाँ पर ज़्यादातर सिचुएशन क्रिएट होती हुई देखने को मिलती है। तो ज़रूर यहाँ पर इंपॉर्टेंट मार्केट होने वाला है, इसलिए मैं आपको वो कह रहा था कि वीडियो देखना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं नेक्स्ट आईपीओ के बारे में जिसका अनाउंसमेंट अब आपको होता हुआ देखने को मिल गया है। सो फ्रेंड्स जो अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिला है वो होता हुआ देखने को मिला है Tamilnad Mercantile Bank IPO on fifth of September. तो दोस्तों 5 सितंबर से ये आईपीओ आपको ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। ज़्यादा तो देखिए इन्फॉर्मेशन निकल के नहीं आई है, बट जो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है वो आपको बताता हूँ। ग्रे मार्केट तो इसकी अभी स्टार्ट नहीं हुई है, मोस्टली मान के चलिए ये आपको स्टार्ट होती हुई देखने को मिलेगी बाय मंडे और बाय ट्यूसडे। अभी दोस्तों सिर्फ जो इसका आर एच पी है वो आउट होता हुआ देखने को मिला है, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस, जिसमें बताते हैं डेट्स, सब सारी डेट्स निकल के आती है। अभी तक इसके प्राइस बैंड के बारे में अनाउंसमेंट होती हुई देखने को नहीं मिली है, ये बात भी आपको मैं बता देता हूँ। अभी तक पता नहीं है कितने रुपए का भी आईपीओ आता हुआ देखने को मिल रहा है, फेस वैल्यू इन सबका अनाउंसमेंट हो चुका है। सो याद रखिएगा दोस्तों, इसका एंकर पोर्शन खुलता हुआ देखने को मिलेगा 2 सितंबर को, फिर 3 और 4 को आपको देखने को मिलेगा मार्केट की क्लोजिंग है, छुट्टी रहेगी because Saturday Sunday. 5 तारीख को नहीं मंडे को, अगले हफ्ते के मंडे को दोस्तों ये ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। 7 तारीख तक ये ओपन रहेगा, 12 को अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा और 14 तारीख को आपके शेयर्स डीमैट में और 15 को लिस्टिंग। तो 5 सितंबर को जो आईपीओ खुलने जा रहा है वो 15 सितंबर को लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। TAMILNADU MERCANTILE BANK है, 100 साल से ज़्यादा दोस्तों इस कंपनी को हो गए, बैंक को हो गए बेसिकली। बढ़िया कंपनी आपको आती हुई देखने को मिलेगी। ज़्यादा तो डिटेल्स निकल के नहीं आई है, बाद, बाद में ज़रूर इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो आ जाएगा। लगातार दोस्तों इसके अर्निंग पर शेयर बढ़ते हुए देखने को मिल ही रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया 28 का ईपीएस था 2019-20 में, वो 42 का ईपीएस हो गया। अभी इसका बाद का डेटा निकल के नहीं आया, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ जो है वो भी लगातार इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है। तो किस प्रकार से दोस्तों ये आईपीओ आता हुआ देखने को मिलेगा वो तो ज़रूर इंपॉर्टेंट होने वाला ही है। बट इसके अगर आप पीए कंपेरिजन में देखेंगे तो डेफिनेटली कंपनी का जो दूसरी बैंक्स का पी है, जैसे सिटी यूनियन का अट्ठारह का हो गया, सी एस बी का तेईस का हो गया, डी सी बी का आठ का हो गया, उस हिसाब से इसको भी अगर आप देखेंगे तो ठीक ही रहता रहता हुआ देखने को मिल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बिकॉज लास्ट में थर्टीन था। लीड मैनेजर्स का नाम जो निकल के आ रहा है इसमें Axis Capital, Motilal Oswal, S B I Capital Market ये है, और लिंक इन टाइम इसकी रजिस्ट्रार वेबसाइट है। तो डेफिनेटली ये इन्फॉर्मेशन निकल के आई है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो निकल के नहीं आई है इसके रिलेटेड। दस रुपये की ये फेस वैल्यू है इस आईपीओ की। जो पोर्शन है वो ज़रूर यहाँ पर तय कर दिया गया कि पिचहत्तर परसेंट क्यू आई बीज, पंद्रह परसेंट एन आई आईज और दस परसेंट रिटेल पोर्शन दिया जाएगा। ये बात निकल के आ रहा है, यानी इसमें रिटेल का जो पोर्शन है वो डेफिनेटली आपको इतना ज़्यादा रहता हुआ देखने को नहीं मिलने वाला है, मात्र दस परसेंट के आसपास रहेगा। दस रुपये की फेस वैल्यू है। प्राइस बैंड भी मान के चलिए यहाँ पे आ, जो है वो पाँच सौ बीस से पाँच सौ पचास दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है, बट अभी तक जो ऑफिशियल अपडेट है उसका हम वेट करेंगे। सो अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट आईपीओ के बारे में। तो अगला आईपीओ दोस्तों जो है हर्षा इंजीनियर्स, अब इसको लेकर तो अभी तक ज़्यादा अपडेट आते हुए देखने को नहीं मिल रहे हैं। अब इसकी भी डेट्स मुझे लगता है कि आज जानी चाहिए, ज़रूर हो सकता है कि यहाँ पे मार्केट को देखकर भी अनाउंसमेंट करते हुए, कोई पता नहीं किसी को, बट इंपॉर्टेंट है कि मुझे लगता है कि आ जानी चाहिए इसकी जो भी अपडेट है वो थोड़े दिन के अंदर। हर्षा इंजीनियर्स आईपीओ भी ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। बेसिकली अगर आप देखेंगे तो तमिलनाडु का बाद में हुआ था अनाउंसमेंट, इसका पहले हो गया था, बट अभी तक इसके बारे में कोई अनाउंसमेंट निकल के नहीं आया, तो डेफिनेटली वेट करना पड़ेगा। कुछ other S M E I P O के ग्रे मार्केट अब ट्रैक कर लेते हैं। तो देखिए अमेया प्रिसीजन्स का forty four thousand subject to rate चलता हुआ देखने को मिल रहा है। जे एफ एल लाइफ का बारह हज़ार, ओला टेक सॉल्यूशंस का forty three thousand, Naturo India bull का बीस हज़ार आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। रैतान टी एम टी तो माइनस में ही है। तो ये दोस्तों कुछ पाँच S M E I P Os है, सबके सब्जेक्ट टू रेट्स काफ़ी बढ़िया चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। ज़रूर आपके कोई भी डाउट हो तो आपको कमेंट सेक्शन करके कमेंट में करके बताना, मैं डेफिनेटली आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.